गुड मॉर्निंग बच्चों। चलिए Kavita Ke Bahane कविता का दूसरा भाग देख लेते हैं। क्या है दूसरा भाग? कविता एक खिलना है फूलों के बहाने। कविता का खिलना भला फूल क्या जाने। बाहर भीतर इस घर उस घर बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। बच्चों देखिए, यहाँ तक भावार्थ बता देते हैं। अगला भावार्थ अगली वीडियो में बताएंगे। तो देखिए कवि क्या कह रहा है यहाँ पर। यहाँ पर कवि जो है Kavita के मर्म या भाव की तुलना फूलों से कर रहा है और कविता के विकास प्रक्रिया को उससे प्राप्त होने वाले आनंद तथा फूलों के खिलने के आनंद से कहीं ज़्यादा बता रहा है। कवि कह रहा है कि कविता एक खिलना है फूलों के बहाने। कविता खिलती है बिल्कुल किस तरह से? फूलों की तरह। जिस तरह से फूल खिलते हैं उसी तरह से कविता भी खिलती है, लेकिन कविता और फूलों के खिलने में बहुत थोड़ा सा अंतर है, मामूली सा अंतर है। वह अंतर क्या है? कविता का खिलना भला फूल क्या जाने। वह अंतर क्या है? बाहर भीतर इस घर उस घर बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। अंतर यह है कि फूल खिलने के बाद तथा एक निश्चित जीवन प्राप्त करने के बाद मुरझा जाते हैं, उनका जीवन समाप्त हो जाता है, वो मुरझाकर झड़ जाते हैं, कुमला जाते हैं और फिर सूख कर झड़ जाते हैं एक निश्चित अवधि के बाद। क्योंकि फूलों का जो जीवन होता है वह एक निश्चित अवधि एवं निश्चित समय तक का होता है, उसके बाद फूलों का अस्तित्व समाप्त हो जाता है। जबकि कविता एक बार विकसित होती है, एक बार कविता खिल जाती है, खिलने के बाद वह विकसित होकर जब वो जीवन पाती है तो जीवन पाकर, मतलब जीवन पाने का मतलब कविता का जन्म लेना, कविता का आ, कविता के रूप में आना। तो जब वो अपने रूप में आ जाती है, जीवन पा जाती है, जीवन पाकर कविता अमर और अमिट हो जाती है। वह फूलों की तरह मुरझाती नहीं, वह झड़कर गिरती नहीं, उसका अस्तित्व कभी समाप्त नहीं होता। इसीलिए कवि कहता है कि बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। तो कविता के खिलने की जो तुलना है वह जो फूल भी नहीं जान सकता, क्योंकि फूलों के खिलने में आनंद है, उत्साह है, उनमें कोमलता भी है और आकर्षण भी है। ये सारी चीज़ें कविता में भी है, लेकिन फूल कविता की बराबरी नहीं कर सकते, क्योंकि कविता अनंत जीवन एवं आनंद से युक्त होती है। मतलब कविता जब तक रहती है। एक बार प्रकाश में आने के बाद कविता जब तक संसार है तब तक कविता का अस्तित्व रहता है। कभी वह फूलों की तरह खिलकर मुरझाती नहीं है, खिलकर झड़कर गिरकर नष्ट नहीं होती है, बल्कि कविता नित नए अर्थ ग्रहण करके विकासशील एवं जीवित बनी रहती है। तो कविता के खिलने का, बिना मुरझाए महकने का जो अर्थ है वह फूल क्या जाने, अर्थात फूल नहीं जान सकते, उसकी तुलना फूलों के से नहीं की जा सकती। कुछ तो समानता है कि फूलों में भी जीवन है, आनंद है, उत्साह है, आकर्षण है, सुगंध है। कविता में भी आकर्षण है, उत्साह है, जोश है, आनंद है। लेकिन जहाँ फूल एक निश्चित अवधि के बाद मुरझा जाते हैं, वहीं कविता अनंत काल तक बनी रहती है, वह अमर और अमिट हो जाती है। तो इस तरह से कविता की तुलना फूलों के खिलने से भी नहीं की जा सकती, अर्थात वह फूलों से भी ज़्यादा श्रेष्ठ है, फूलों से भी ज़्यादा अविस्मरणीय है, क्योंकि जब तक इस संसार का अस्तित्व रहेगा तब तक जो लिखी हुई कविता है उसका भी अस्तित्व रहेगा। कवि के लेखनी का निकला हुआ शब्द प्रकाश में आने के बाद कब फिर कभी विलुप्त नहीं हो सकता, जबकि फूल उनका एक निश्चित समय होता है, मौसम होता है। घर और फूल एक निश्चित जगह पर खिलते हैं, बागों में खिलते हैं, उद्यानों बगीचों में खिलते हैं, आपके घर की छतों पर गमलों में खिलते हैं, जबकि कविता के लिए ऐसी कोई जगह निश्चित नहीं है। कविता आपके अंदर कमरों में, आपके शयन कक्ष से लेकर आपके किचन तक भी कविता का अस्तित्व है। कविता सर्वव्यापक है, सर्वव्यापी है कविता। तो कविता की तुलना फूलों से नहीं की जा सकती। अगर फूलों से की जाएगी तो फूलों की कुछ समानताएँ उसमें है, या दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि कविता के कुछ गुण फूलों में हैं, जबकि कविता फूलों से बहुत ज़्यादा व्यापक है, बहुत ज़्यादा विस्तृत है। कविता की तुलना फूलों से नहीं की जा सकती। तो यहाँ पर बच्चों, यहाँ पर भी मानवीकरण अलंकार है। इस पूरी कविता में ही मानवीकरण अलंकार है। और चूँकि क्या जाने फूल क्या जाने प्रश्न किया गया है यहाँ पर, तो यहाँ पर प्रश्नालंकार भी हो गया है, दूसरा वक्रोक्ति अलंकार भी है। और देखिए, खिलना भला फूल क्या जाने, खिलना भला फूल क्या जाने, कविता का खिलना भला फूल क्या जाने, यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। और भाषा आपकी वही है, सरल, सरस, सरल और साहित्यिक खड़ी बोली है आपकी। धन्यवाद बच्चों।